हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम Chhattisgarh की नदियाँ देखेंगे और आपको कमेंट करके बताना है कि रोगदा जलाशय किस जिले में स्थित है। ऑप्शन मैं बता दूं, बलरामपुर, जांजगीर चांपा, रायपुर और कोरबा। इसमें से सही उत्तर क्या होगा आपको कमेंट करके बताना है। और दोस्तों मैंने करंट अफेयर का वीडियो डाला हुआ है, उसे आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाइए और उसे देख लीजिए। दोस्तों चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और आज का पहला प्रश्न दोस्तों, केदार एवं पुटका परियोजना किस जिले में स्थित है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और सही उत्तर कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन स रायगढ़। उसके बाद दूसरा प्रश्न दोस्तों, मरिया मोती एवं धारा परियोजना किस जिले में स्थित है? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, सही उत्तर कमेंट कीजिए। और इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन अ राजनांदगांव। तीसरा प्रश्न दोस्तों, चंद्रपुर जांजगीर चांपा के समीप महानदी में विसर्जित होने वाली नदी है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है और कमेंट करके बताना है कि इसका सही उत्तर क्या होगा। और साथ ही साथ बताइए कि पैरी नदी का विसर्जन कहाँ पर होता है, जोक नदी का भी और मनियारी नदी का भी आप बता सकते हैं। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन द मांड नदी। फिर चौथा प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कुरसेल नदी पर स्थित कुरसेल झरना किस जिले में स्थित है? और साथ ही साथ बताइए कि ये कुरसेल घाटी किस लिए प्रसिद्ध है। अपना उत्तर नीचे कमेंट करते जाइए। और इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन द नारायणपुर। पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, देखिए शिवनारायण में आकर महानदी से विसर्जित होने वाली नदी है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, सही उत्तर आपको बताना है कि इसका सही उत्तर क्या होगा, कमेंट करते जाइए। और इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन अ जोंक नदी। छठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, केसवा परियोजना किस जिले में स्थित है? ऑप्शन को देखिए और नीचे कमेंट कीजिए। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सा महासमुंद। सातवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, चर्रे मर्रे नदी पर स्थित चर्रे मर्रे प्रपात कांकेर के किस जिले तहसील में स्थित है? आपको बताना है कांकेर जिले के कौन से तहसील में स्थित है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और कमेंट करके बताइए।
तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन अ अंतागढ़। आठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, ओडिशा राज्य के जिला कोरापुट की पहाड़ी से निकलने वाली सबरी नदी की लंबाई लगभग है। आपको बताना है, स्क्रीन पर ऑप्शन दिए हुए हैं, देखिए और सही उत्तर कमेंट कीजिए। और इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ब एक सौ तिहत्तर किलोमीटर। नौवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, धुरदेव जलाशय किस जिले में स्थित है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, सही उत्तर आपको बताना है, तो जल्दी जल्दी कमेंट करके इसका आंसर बताइए। तो इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन अ बिलासपुर मरवाही। अब यह बदल जाएगा, गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इंद्रावती की सबसे लंबी सहायक नदी जिसका उद्गम मोहला तहसील राजनांदगांव है एवं बीजापुर में इंद्रावती के साथ इसका संगम होता है। आपको बताना है कि वह कौन सी नदी है। जल्दी जल्दी कमेंट करते जाइए, इसका उत्तर क्या होगा। और इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन स कोटरी नदी। ऑप्शन स कोटरी नदी इसका सही उत्तर है। ग्यारहवां प्रश्न दोस्तों, अभनेर मस्का एवं पिपरिया का संगम कहाँ है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीन संगम हमने देखा था, राजिम, सिमरीनारायण और चंद्रपुर, और ये चौथा संगम है। और कमेंट करके बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन अ खैरागढ़ में। उसके बाद देखिए, निम्न में से किसे परलकोट नदी कहते हैं? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, सही उत्तर आपको कमेंट करना है और जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए दोस्तों। इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन द कोटरी नदी को परलकोट नदी कहते हैं। और तेरहवां प्रश्न दोस्तों, कंदावानी पहाड़ी कबीरधाम जिले से निकलने वाली नदी है। स्क्रीन पर ऑप्शन है, देखिए और सही उत्तर कमेंट कीजिए। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ब हाफ नदी। ऑप्शन ब हाफ नदी बिल्कुल सही होगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और शाम आठ बजे लाइव क्लास में जुड़ जाइएगा। थैंक यू दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।